आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी investment strategy कैसी होनी चाहिए for early stage investment यानि अगर आप 20s में हैं अभी अभी अपने नौकरी start किये या अपना business start किया है या freelancing करते हो कहीं से भी पैसा आना शुरू किया है आपने आपके पैसा आना शुरू हुआ है और आप चाह रहे हो कि आप कुछ expert advice लेके कुछ ऐसा करो जिससे आपका wealth इंक्रीज होने लगे और आपको future में एक emergency fund भी आपके पास रहे और आपके पास थोड़ी सी financial stability हो तो इसमें कुछ points तो मैं अपने sorts के थुरू छोड़ी चोड़ी जो वीडियो देता हूं उसके थुरू cover करता रहता हूं इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि क्या क्या आपकी ideal strategy होनी चाहिए और आखिर में आप लोग को rate करना है कि आपकी strategy इसके साथ कितनी match कर रही है और वहां पे आपको अपने आपको number भी देने हैं तो वीडियो को आखरी तक देखिएगा और पहली बार चैनल पर आया है तो जरू सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि यह चैनल आपका है तो यह वीडियो जाला तर सूट करेगा उन सारे लोगों को जो अपने 20s 24 25 28 29 30 30 भी चलेगा जितना जल्दी यह काम क साधी होने के कुछ साल बाद बच्चे हैं और आपके खर्चे बढ़ गए लेकिन आपकी सेलरी नहीं बढ़ पा रही है और आप अपने खर्चों से जाद अपनी जो सेलरी से उससे जादा खर्च कर रहे हैं ऐसे के इसमें आप कभी-कभी लोन ले ले लेते हैं परसनल लोन करते रहते हैं मौल में घूमने जाओ कहीं पर सौपिंग कॉंपलेक्स में जाओ तो यह लोग मिल जाते हैं और आपने क्रेडिट कार्ड बनवा लिया अब क्रेडिट कार्ड बनवाने का मलब खर्चा भी करना है आपको यहीं से आप ट्राप होना शुरू हो जाते हैं आपको जो financial complications है ना यहीं से आप फसते चले जाते हैं और यह जो विसेश circle बनता है कि आपका पैसा आया आपने credit card में दिया फिर वहां से shopping कर लिया फिर due हो गया फिर आगे पैसा आया उसी में दिया और इसी में फसे रहते हैं और बीच में आप अपना hard earned money pay करते रहते interest के पहुंब में तो मैं आपको कुछ point बताने वाला हूं पहला point है गलती से भी personal loan नहीं लेना है आपको चाहे आपका mutual fund में interest मिल जाएगा इससे जदा आपको output मिल जाएगा बिलकुल मताना याद रखना financial education में सबसे बड़ी बात होती है कहीं से भी पैसे loan लेके investment करना ठीक नहीं होता loan लेके हम अपने business में कुछ चीज़ें कई बार पैसे डालते हैं बट cash flow बढ़ाने के लिए और ऐसा बिलकुल नहीं है कि आपको personal loan या credit card का loan 5-6% interest पे मिल जाए आपको मिलेगा 10-11-15% पे और credit card पे अगर आपने default किया तब तो 2% पर मन्त धाई पर मन्त के हिसाब से आपको interest देना पड़ेगा जो लाला वाला interest हो जाएगा जो आप एक चक्करे फस गयाना तो फसते चले जाओगे यानि गलती से भी करके आपको अपनी नौकरी के सुरुवाती समय में चाहे आप कितना भी stretch करना पड़े आपको आप loan के चक्कर में नहीं पड़ेंगे अगर आपका खर्चा काम नहीं कम पड़ रहा है तो दो चीजे करिए या तो आप नौकरी दूसरी ढूड़िये जिसमें आपका enhancement हो या फिर आप पैरलल अप income generate करिए में भी obtusion पढ़ा सकते हैं या कुछ और काम कर सकते हैं बट आपको अपना earning पढ़ाना ही पड़ेगा अब आज आते हैं investment strategy जब हम अपने early stage में शुरुवाती जाब में होते हैं तो इतना पैसा नहीं होता कि हम अच्छा खासा diversified portfolio अपना बना पाएं थोड़ा gold भी ले लिया, थोड़ा mutual fund भी ले लिया, थोड़ा FD में डाल दिया, थोड़ा bond ले लिया नहीं हो पाते हैं। मेरा सबसे कहना है कि ऐसे case में आप 500 रुपिया ही सही है mutual fund में डालो पांच सो रुपिया ही सही है, कुछ नहीं तो gold आजगा digital gold आ रहा है। उसमें आजकल तो 100 रुपय का भी गोल्ड खरीदा जा रहा है। आप उसको पर्चेस करो। कई बार आपको लगता है कि सुरू में जो उसके GST है, expense ratio है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, लेकिन आपकी age कम है तो long term में आपको फाइदा ही देखे जाएगा। और आपके पास एक almost liquid asset होगा। आप अगर mutual आप जैसे आपके earning बढ़ती है जैसे आप सेव ज़्यादा कर सकते हैं तो mutual fund में पैसा थोड़ा ज़्यादा डालते लो। कुछ पैसा चाहे वो 100 रुपया, 200 रुपया ही सही, आप recurring amount खोल दो, जैंकि यह एक तरह से liquid होता है, आप आज कल online internet banking चे तुरंद break कर सकते हो, और saving के बराबर का आपको interest मिल जाएगा। उस time जब break करोगे, नहीं break करोगे, तो recurring का एक अच्छा कासा पैसा आपको मिलेगा, तो यह जो liquid की तरह काम करेगा आपका पैसा, और parallelly आपका investment भी grow कराता रहेगा, और याद रखो इसमें आपको थोड़ा rigid होना पड़ेगा, कि गलती से भी इस पैसे को मुझे touch नहीं करन बढ़ेगी, बट फिर भी अगर कहीं पढ़ जाती है, तो कोई partial amount निकालो, पूरा मत निकालो, तो यह रहा मेरा, आपको सला अब आजाते हैं, तीसरे point पे, और यह point है, अगर आप थोड़ा earning आपके और बढ़ गई, तो आप अपने पैसे को share market और bonds में डाल सकते हो, से लेके 15% के बीच में आपको return दे सकते हैं, बट इसमें थोड़ा सा एक problem होता है, कि कुछ bond ज्यादा secure होते हैं, कुछ bond कम secure होते हैं, और हर bond की एक rating होती है, A++, A, B++, इस तरह से, जो जितना A++ बहुत secure है, A bond भी ठीक है, बट B++ या B या C उसके बाद जाओ, यह थोड़ा security जदा होगा, और आप अगर अपने कम age में हैं, तो share market में अच्छी companies, fundamentally strong companies में आप investment कर सकते हैं, trading अलग होता है, investment अखसर technical terms में किया जाता है, टेकनिकल एनलसिस करके किया जाता है, investment अकसर fundamental एनलसिस पे किया जाता है, company का future कैसा है, company का past कैसा था, company का management कैसा है, company का vision क्या है, company का growth, विशली कई सालों में कैसा रहा, balance sheet कैसा रहा है, cash flow कैसा रहा, इन सब को देखके invest किया जाता है, fundamentally strong companies में जो आपको long term में बढ़िया return देंगी, जो आप सोच भी नहीं सकते हो, और हाँ, कलती से भी अप जमीन, जाजात, building इन सब के चक्कर में सुरू मत पढ़ना, तो यह जो पूरा point बताया, इसमें आप मुझे comment करके बताईए, कि आप किस तरह सोच रहे थे, आपकी planning के थी, और चैनल अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे, subscribe कर लीजेगा, और like जरू करिए, thank you very much, bye bye